Hello students, welcome to my YouTube channel Shz classes. तो आज इस वीडियो में हम जो class12th की यूनिट है टू सॉल्यूशंस, उसका एनसीईआरटी एक्सरसाइज का क्वेश्चन 22 देखेंगे। इससे पहले जो इसके 21 क्वेश्चंस हैं वो वन बाय वन हम बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन कर चुके हैं, आप चाहें तो चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है, at 300 Kelvin 36 gram of glucose present in a litre of its solution has an osmotic pressure of 4.98 bar. यहाँ पे हमें क्या गिवन है कि जब हमने 36 ग्राम लिया है सॉल्यूशन का, glucose का, किसमें, 1 लीटर में, तो जो वॉल्यूम होगा वो कितना होगा, कांस्टेंट होगा, 1 लीटर होगा। उसका जो ऑस्मोटिक प्रेशर की वैल्यू आई है वो ये आई है, if the osmotic pressure of the solution is this at same temperature, temperature की वैल्यू सेम हो और जो अपना ऑस्मोटिक प्रेशर है उसकी जो वैल्यू आ जाए इतनी, तो what would be its concentration, तो तब उसकी जो कंसंट्रेशन है वो क्या होगी। तो देखो कंसंट्रेशन को हम नॉर्मली क्या मान के चलते हैं, molarity. Concentration is equal to molarity, तो इसको ही एज्यूम करके हम यहाँ पे चलेंगे। तो सबसे पहले देखो कि जो अपना ऑस्मोटिक प्रेशर होता है वो किसके इक्वल होता है, सी आर टी। वहाँ पे सी क्या होती है, concentration, R is gas constant and T is temperature, ठीक है। उसके बाद अब हम सी को क्या लिखते हैं, molarity is the number of moles of solute divide by volume of solution. तो यहाँ पे हम pi is equal to N by V is equal to R T. तो वी की वैल्यू यहाँ पे कितनी गिवन है, 1 लीटर गिवन है। अब यहाँ पे हम इसकी वैल्यूज को पुट करेंगे। देखो नंबर ऑफ मोल्स किसके इक्वल होते हैं, number of moles of solute is equal to given weight of solute divide by molar mass of solute. अब देखो यहाँ से इसका जो गिवन वेट है ना अपना, अपने पास यहाँ पे कितना है 36 ग्राम, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि जो गिवन वेट है ऑफ सॉल्यूट, सॉल्यूट या glucose लिख सकते हैं हम, दोनों लिख सकते हैं, 36 ग्राम। अब हम इसका क्या चाहिए होगा, molar mass of glucose. Glucose का जो फॉर्मूला होता है वो होता है C six H twelve O six. तो यहाँ से देखो कार्बन है 6, एक कार्बन का मास होता है 12, प्लस में जो हाइड्रोजन हैं वो 12 है, एक हाइड्रोजन का मास होता है 1, प्लस में number of oxygen is 6 and the mass of the 1 oxygen is 16। तो यहाँ से क्या हो जाएगा ये, जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, 180 ग्राम पर मोल के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या अपनी जो इसकी जो नंबर ऑफ मोल्स की वैल्यू निकालेंगे अब, तो कितनी आएगी, given weight of solute which is 36 grams और molar mass of solute is equal to 180 gram per mole. तो यहाँ तो ग्राम से ग्राम कैंसिल और 36 180 मोल, ये भी वैल्यू आ गई। अपने पास एन की वैल्यू है, अपने पास पाई की वैल्यू है, आर इज गैस कांस्टेंट और टी टेम्परेचर। इन्होंने क्या बोला कि जो दोनों प्रोसेस होंगे ना वो सेम टेम्परेचर पर होंगे, तो हम पहले इससे जो टेम्परेचर की वैल्यू निकालेंगे फर्स्ट वाले से, उसके बाद सेकंड वाले से टेम्परेचर की वैल्यू निकालेंगे। जब टेम्परेचर की वैल्यू सेम है तो हम दोनों को इक्वल, इक्वालिटी पे पुट कर सकते हैं। कैसे, इसके लिए देखो फर्स्ट वाले के लिए जो पाई की वैल्यू है वो कितनी गिवन है, 4.9 बार फॉर फर्स्ट सॉल्यूशन, कितनी गिवन है 4.98 बार्स। तो यहाँ पे हम वैल्यू पुट करेंगे 4.98 bar is equal to number of moles किसके इक्वल आए थे 36 डिवाइड बाई 180 मोल, और जो वॉल्यूम की वैल्यू है नीचे थी ना वो कितनी थी 1 लीटर, और आर टी को हम ऐसे के ऐसे लेके चलते हैं, क्यों, क्योंकि हम टेम्परेचर की वैल्यू निकालेंगे यहाँ से और नेक्स्ट वाले में पुट कर देंगे। तो यहाँ से देखो ये किस इसके मल्टीप्लाई में आएगा 4.98 बार और साथ में आ जाएगा लीटर, और ये मोल इस साइड आया आएगा तो डिवाइड में ऊपर जाके हो जाएगा मोल पर मोल, और नीचे क्या हो जाएंगे यहाँ पे 36, और ये 180 जाएगा टॉप में, यहाँ पे ये डिवाइड में ऊपर जाके हो जाएगा ये मल्टीप्लाई में, किसके इक्वल हो जाएंगे, और जो ये गैस कांस्टेंट है यहाँ पे है मल्टीप्लाई में तो यहाँ पे आएगा डिवाइड में, ये हो जाएगी यहाँ से टेम्परेचर की वैल्यू। तो सिंपल जो इसकी टेम्परेचर की वैल्यू है वो कितनी हो गई कि ये जो हमने एज इट इज़ लिखा है ये 180 यहाँ पे था डिवाइड में, तो यहाँ पे आके आ गया मल्टीप्लाई में आ गया, इस साइड आते ये मल्टीप्लाई में आया है। उसके बाद जो ये यूनिट है यहाँ पे ये लीटर है डिवाइड में तो ऊपर जाके आया मल्टीप्लाई में, मोल है तो यहाँ पे ये मल्टीप्लाई में, यहाँ पे आया डिवाइड में और ऊपर जाके पर मोल हो गया। ऐसे ही 180 यहाँ पे आ गया, ऐसे ये 36 था ये मल्टीप्लाई में, यहाँ पे आ गया ये डिवाइड में हो गया है। तो ये हो गई अपनी किसकी वैल्यू, टी की value from first case, from first case. ऐसे ही जब हम लेंगे अपना सेकंड केस, उसमें जो पाई की वैल्यू गिवन है वो कितनी है 1.52 बार। तो यहाँ से हम कैसे लिखेंगे कि पाई की वैल्यू है अपनी 1.52 बार और पाई किसके इक्वल होता है सी आर टी। अब हमें यहाँ से सी की वैल्यू निकालनी है, तो पाई की वैल्यू अपने पास कितनी गिवन है 1.52 बार, सी की वैल्यू हमने निकालनी है, आर है गैस कांस्टेंट और टी भी है कांस्टेंट, तो यहाँ से भी हम टी की वैल्यू बना लेंगे, तो ये हो जाएगी 1.52 बार डिवाइड बाई सी मल्टीप्लाई में आर, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी ये। अब यहाँ से देखो फ्रॉम सेकंड केस हो गया अपना। अब इन्होंने बोला है कि जो भी ये रिएक्शन हुई ना ये सेम टेम्परेचर पे हुई है, किस पे हुई है, reaction is at same temperature. Same temperature पे होने की वजह से हम दोनों को इक्वल पुट कर सकते हैं। कैसे कि जो अपना ये वाली वैल्यू थी 4.98 बार लीटर पर मोल मल्टीप्लाई में 180 डिवाइड बाई 36 मल्टीप्लाई में आर किसके इक्वल हो जाएगा, यहाँ से 1.52 बार और यहाँ से सी मल्टीप्लाई में आर, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, बार से बार। और यहाँ पे देखो कंसंट्रेशन की वैल्यू चाहिए ना, तो ये सी तो उस साइड आया अपना, यहाँ पे गया, और यहाँ पे ये वाला 4.98 है वो नीचे आ गया, ये एज इट इज. पहले देखो सी उस साइड गया, सिंपल रीअरेंजमेंट है ये 1.52, ये वाला यहाँ पे डिवाइड में मल्टीप्लाई में था, यहाँ पे आया डिवाइड में 4.98, ऐसे ही ये है 180, ऐसे ही 36 यहाँ पे डिवाइड में था, यहाँ पे मल्टीप्लाई में, और यहाँ पे जो ये लीटर पर मोल है ये नीचे आएगा, नीचे ऊपर जाके ये बन जाएगा मोल पर लीटर। तो यहाँ से भी हम पता लगा सकते हैं कि जो अपनी कंसंट्रेशन की वैल्यू होगी वो किस में होती है, मोल पर लीटर में होती है। तो जब हम इसको सोल्व करेंगे यहाँ से तो जो इसकी वैल्यू आएगी वो आएगी 0.06110 मोल पर लीटर। तो कंसंट्रेशन की वैल्यू ये आएगी। सिंपल हमने क्या किया है कि दो हमें दिए गए हैं दो केसेस, तो एक केस से हम टेम्परेचर की वैल्यू निकालेंगे, सेकंड केस से हम टेम्परेचर की वैल्यू निकालेंगे, दोनों को हम इक्वल कर देंगे, क्योंकि जो इन्होंने बोला है कि जो भी इक्वेशंस हुई हैं ये सेम टेम्परेचर पे हुई है। तो यहाँ पे जो अपना ये क्वेश्चन है 22 वो कंप्लीट होता है। कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे क्वेश्चन 23 के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching my video.